प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से Class 10th के बच्चों के लिए गृह विज्ञान का एक मोस्ट इंपोर्टेंट वायरल वीडियो लेकर के आ चुके हैं, जो कि 20 फरवरी 2023 बोर्ड परीक्षा के लिए सबसे ज़्यादा अति महत्वपूर्ण होने वाला है। प्यारे साथियों, आज है 20 फरवरी और आज के दिन ही आप सभी का गृह विज्ञान का पेपर है और आप सभी के डिमांड पर मैं आप सभी के सामने 200 बहुविकल्पीय प्रश्नों को लेकर के आ चुके हैं, जो कि गृह विज्ञान के पूरे किताब से लिए गए हैं। प्यारे साथियों, यकीन मानो अगर आप इस पूरे एमसीक्यू को देख लेते हो, पूरे बहुविकल्पीय प्रश्न को तैयार कर लेते हो, तो बोर्ड के पेपर में इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएंगे, ये मैं 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। और इस वीडियो के देखने के बाद आप सभी का बोर्ड के पेपर में 95% फिक्स हो जाएगा, ये मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ। प्यारे बच्चों, मैं शुरू से ही बोलते आ रहा हूँ कि आप सभी का इस बार का टारगेट है 95% स्कोर कराना और करना भी है। और इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देख लेना, क्योंकि अब की बार के बोर्ड के पेपर में यही सब सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएंगे। हालांकि दोस्तों, इसको मैंने ऑलरेडी पहले से बता रखा है, लेकिन आपको करना क्या है, एक बार आराम से ध्यान से स्पीड में सुन लेना है। सरसरी निगाह से मैं थोड़ा सा भी लेट नहीं करूंगा, थोड़ा सा स्पीड चलूंगा। यहाँ पे मैं लिख भी चुका हूँ कि क्विक रिवीजन करेंगे और फास्ट रनिंग करेंगे, थोड़ा सा वीडियो को तेज चलेंगे, ठीक है। आइए, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन पूछा गया है कि एंजिल के अनुसार निम्न में से किस वर्ष के लोग, ठीक है, आय बढ़ने पर भोजन पर सबसे अधिक खर्च करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, निम्न वर्ग के लोग। प्यारे साथियों, मैं आप सभी को बस खाली आंसर बताऊंगा, आपको ध्यान से बस खाली सुनना है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि पारिवारिक बजट से कौन सा लाभ होता है, तो किसको लाभ होता है, ये होता है गृहिणी को, अर्थशास्त्रियों को, सरकार को, यानी कि सभी को हमारा लाभ हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि बजट के मूल मद क्या होते हैं, भोजन, वस्त्र, मकान, ये सभी, तो सभी हो जाएंगे, बजट बनाने के सभी लाभ होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर का बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि आवास सुविधा से प्राप्त आय क्या कहलाती है, इसको हम बोलते हैं अप्रत्यक्ष आय, ठीक है। और जो भी हमारा वेतन मिलता है वो हमारा प्रत्यक्ष आय के अंतर्गत रखा जाता है। समझ में आ गया। चलो आगे बात करते हैं कि बचत खाता बैंक में खोला जा सकता है कितने रुपए से, तो ये खोला जाता है 500 रुपये से। क्या बोलते हैं, सेविंग जो अकाउंट खोला जाता है ये कम से कम 500 रुपये लगता है इसको खोलने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया कि निम्न में से कौन सा चेक सबसे सुरक्षित चेक माना जाता है, तो ये होता है हमारा क्रॉस चेक, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि राष्ट्र के विकास में किस बचत पत्र का योगदान सबसे ज़्यादा रहता है। राष्ट्रीय बचत पत्र सही है, किसान विकास पत्र सही है और इंदिरा विकास पत्र ये भी सही है, यानी कि तीनों के तीनों ऑप्शन सही है, सभी ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि 5 वर्षीय डाकघर आवर्ती जमा योजना का शुरुआत कब किया गया था, तो यह किया गया था 1 अप्रैल सन 1970 ईस्वी के दौरान, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि राष्ट्रीय बचत पत्र मूल्य 100 रुपया की परिपक्वता राशि कितनी है, तो यह है एक सौ उनहत्तर दशमलव पाँच नौ, ठीक है, रुपए, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि संख्या का निश्चित प्रतिशत निकालने के लिए उसमें प्रदर्शित दर का गुणा करके 100 से क्या कर देते हैं, तो 100 से क्या कर देते हैं, भाग करेंगे। क्या करेंगे, 100 से भाग कर देंगे। ऑप्शन नंबर पहला यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि दशमलव के बाद का पहला अंक प्रदर्शित करता है भाग को, किस भाग को प्रदर्शित करता है? अगर जीरो दशमलव वन लिखा गया इसका मतलब क्या हो गया, एक बटे दस हो गया, ठीक है, एक बटा दस में यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि एक मिलीग्राम में कितने सेंटीग्राम होता है, तो ये होता है एक सेंटी, एक बटा दस सेंटीग्राम होता है और एक बटा दस डेसीग्राम होता है और साथ में एक बटा दस ग्राम भी होता है, ठीक है। इस बात को यहाँ पे ध्यान रखना है कि एक मिलीग्राम में kilo, hecto, deca, deci, centi, ठीक है, इस बात को यहाँ पे ध्यान रखना है कौन कैसे चलता है, इस बात को यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। तो किसमें क्या करना, चेंज करना है, एक मिलीग्राम में आपको ग्राम बताना है। तो देखो kilo, hecto, deca, metre, deci, centi, millimetre. अब देखो सेंटी यहाँ पे है ना, बगल में है ना, तो जस्ट यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला यहाँ पे सत्य हो जाएगा, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है, समझ में आ गया। चलिए अब अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया है कि पीतल के बर्तनों की सफाई के लिए उपयुक्त होता है, किसका हम उपयोग कर रहे हैं, ये हम करते हैं नींबू का। जो भी हमारा पीतल का बर्तन होता है, इस पीतल की सब बर्तन को सफाई करने के लिए हम नींबू का इस्तेमाल करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि साफ सुथरे घर में व्यक्ति रहता है बीमार, दुखी, स्वस्थ, अप्रसन्न। क्या रहता है भाई, स्वस्थ रहता है, ठीक है। रसोई घर की सफाई की जानी चाहिए, रोज करनी चाहिए, प्रतिदिन करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि घर के कूड़े को कहाँ डालना चाहिए, तो हमें कूड़ेदान में डालना चाहिए, इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन दिया गया है कि शौचालय की सफाई करने के बाद क्या डालना चाहिए, उसमें फिनाइल की गोली डाल देना चाहिए, फिनाइल का जो लिक्विड रहता है वो हमें डाल देना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया कि छोटे कमरे की पुताई करवानी चाहिए हल्के रंग से, किसके रंग से, हल्के रंग से पुताई करवाना चाहिए। अगला क्वेश्चन दिया गया कि भोजन कक्ष की देसी शैली में खाते समय खाना रखने के लिए कहाँ होना चाहिए, छोटी एक चौकी होनी चाहिए, छोटी चौकी पे दादा दादी मम्मी पापा वहीं पे बैठ करके खाना खाते हैं। समझ में आ गया। चलिए अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि अनुरूपता उत्पन्न की जा सकती है, ये किया जाता है जीनों के द्वारा। अनुरूपता मतलब होता है सेम साइज का, सेम आकार का, सेम जाति का। समझ में आ गया, ये जीनों के द्वारा ही पॉसिबल हो सकता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि पुष्प सज्जा की आधुनिक शैली किसका मिश्रण होता है, तो ये होता है परंपरागत और पूर्वदेशी, दोनों का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि फूलों में, फूलों को फूलदानी में ताज़ा रखने के लिए क्या डालते हैं, सोडा, मिट्टी, खाद या पानी। क्या डालते हैं भैया, हम डालते हैं ताज़ा रखने के लिए पानी डालते हैं। क्या डालते हैं, पानी डालते हैं। समझ में आ गया। चलिए अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि एक सेंटीमीटर जल का भार कितना होता है, तो ये होता है प्यारे साथियों एक ग्राम। क्या होता है, एक ग्राम होता है, इसे याद रखना है। अब अगला क्वेश्चन दिया है कि, दिया है कि निम्न में से किसका जल खनिज जल होता है, माने ये बताना है कि निम्न में से किसका जल खनिज जल होता है, ये बताना भाई। ये होता है सोता का, किसका होता है, सोता, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि जल की कठोरता किस कारण से होती है, ये होता है कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से।
ऑप्शन नंबर पहला यहाँ पे सत्य हो जाएगा, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया है कि किस रोग में पतले दस्त अधिक होते हैं? ये होता है अतिसार में। ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्यारे साथियों, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखना, और अगर आपको ज़्यादा तेज लग रहा है तो इसकी स्पीड थोड़ा सा कम कर देना, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे। अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि मोतीझरा का सांप्रदायिक काल कितना होता है? ये होता है सात से लेकर के इक्कीस दिन। हालांकि मैंने ऑलरेडी करवाया था तो इसको बताया था दस से लेकर के बीस दिन के बीच में होता है, लेकिन यहाँ पे सात से इक्कीस दिन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि निम्न में से कौन सा रोग अशुद्ध जल से नहीं फैलता है? अशुद्ध जल से कौन सा ऐसा रोग है जो अशुद्ध जल से नहीं फैलता है? ये होता है टीबी। क्या होता है? टीबी मतलब तपेदिक। बाकी सब हैजा, अतिसार, मोतीझरा ये अशुद्ध जल से फैल जाते हैं। समझ में आ गया? चलो अगला क्वेश्चन दिया गया कि निम्न में से कौन सी गैस वायु को अशुद्ध करती है? ये करती है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये भी करती है सल्फर डाइऑक्साइड, ये भी करती है नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये भी करती है, यानी कि सभी के सभी ऑप्शन सत्य हो जाएंगे। समझ में आ गया? चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि प्राकृतिक असंतुलन में से कौन सी आपदा होती है? सूखा पड़ना सही बात है, बाढ़ आना सही बात है, भूमि बंजर होना ये भी सही बात है, यानी कि सभी के सभी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएंगे। सभी के सभी ऑप्शन प्राकृतिक असंतुलन के अंतर्गत आ जाएंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन दिया गया कि अम्लीय वर्षा किन गैसों के कारण होती है? सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड दोनों की वजह से होती है अम्लीय वर्षा, ठीक है, इस बात को याद रखना है। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि वस्त्र ड्राई क्लीन कराने से क्या लाभ होता है? तो स्वाभाविक आकार में बने रहते हैं, जो भी हमारा कपड़ा होता है अपने आकार में बना रहता है, साथ में रंग और चमक हमेशा बनी रहती है और कपड़ा खराब नहीं होता है, यानी कि सभी ऑप्शन यहाँ पे सत्य हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सूती कपड़ों पर कैसी प्रेस करनी चाहिए? हल्की गर्म, अधिक गर्म। क्या करना चाहिए? अधिक गर्म करना चाहिए। कब? जब आपका कपड़ा सूती का होगा तब। समझ में आ गया? चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि चिकनाई के से धब्बे साफ होते हैं किसके माध्यम से? ये होते हैं अवशोषक विधि के द्वारा क्या हो जाते हैं? साफ किए जा सकते हैं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि रसोई घर निकट होना चाहिए किसके? ये होता है भोजन कक्ष के नज़दीक हमेशा क्या होना चाहिए? रसोई घर हमारा नज़दीक होना चाहिए, इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन ये है कि रसोई घर की दशा या सॉरी यहाँ पे रसोई घर की देसी शैली में भोजन बनाया जाता है, ये लकड़ी के पाटे पर बैठ करके, जो भी हमारा पीढ़ा होता है ना, ये मैंने बताया था पीढ़ा, ठीक है, उसी पर माताएं बहनें बैठ करके आराम से खाना बनाती है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन ये है कि विदेशी शैली में रसोई घर में गैस का सिलेंडर कहाँ रखा जाता है? ये रखा जाता है जस्ट चूल्हे के नीचे ज़मीन पर, ठीक है। ऑप्शन नंबर का बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि टोस्टर के में ब्रेड के स्लाइस पकड़ करके सेकने चाहिए, कैसे सेकने चाहिए? तो ये किसके माध्यम से सेक सकते हैं? तो लकड़ी के चिमटे के माध्यम से या लोहे के चिमटे के माध्यम से। तो ये हम किसके माध्यम से करते हैं? तो लोहे के चिमटे के माध्यम से पकड़ लेते हैं, उसको आराम से गर्म कर देते हैं, ठीक है।
इस बात को ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है कि धीमी आंच पर पकाने के लिए ताप का, ताप की आवश्यकता होती है, कितनी डिग्री सेंटीग्रेड की आवश्यकता होती है? तो ये होती है 82 डिग्री सेंटीग्रेड की, यानी कि बयासी डिग्री सेंटीग्रेड की आवश्यकता हमें होती है, इस बात को ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो जब जल में पूछेगा तो आपको विटामिन सी मारना है। एक बात कमेंट बॉक्स में ये करके बताओ कि अगर पूछ देगा कि वसा में घुलनशील विटामिन कौन है तो उसका ऑप्शन क्या होगा, इसको मेरे कमेंट बॉक्स अभी अब की छाप के बताओ। अगला हमारा क्वेश्चन है कि लोहे की कढ़ाई में भोजन पकाने से किस तत्व की मात्रा बढ़ जाती है? तो ये बढ़ जाती है लोहे की। ऑप्शन नंबर सी सर का बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि पानी में घुलनशील लवण कौन सा है? Phosphorus, calcium, sodium, potassium, calcium या सभी? तो सभी के सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि सभी के सभी क्या हो जाते हैं, पानी में घुलनशील लवण होते हैं, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि क्षय रोगी के रोगी के भोजन में, ठीक है, क्षय रोग के रोगी के भोजन में किसकी मात्रा अधिक होनी चाहिए? ये होती है प्रोटीन की मात्रा। किसकी मात्रा अधिक होनी चाहिए? प्रोटीन की मात्रा अधिक होनी चाहिए। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि तीव्र ज्वर का होना लक्षण है, किसका लक्षण है? तो तीव्र ज्वर कब होगा? जब निमोनिया होगा तब होगा, इन्फ्लुएंजा होगा तब होगा, और खतरा व चेचक हो जाएगा तब हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएंगे। समझ में आ गया? चलो अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि सामान्य रोगी को शरीर भार के अनुसार प्रति किलोग्राम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, मतलब कितने किलोग्राम की ऊर्जा की आवश्यकता होती है? ये होती है कम से कम आप सभी को एक हज़ार किलो किलो ऊर्जा, एक हज़ार कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हालांकि मैंने गूगल पे सर्च किया था तो दो हज़ार से लेकर के तीन हज़ार तक दे रहा था, लेकिन एक बार इसको देख लेना, ठीक है, कितना हो रहा है। अगर एक हज़ार भी देगा तो आपको सही हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। समझ में आ गया? चलो अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि अस्थियों के निर्माण में मुख्य रूप से भाग लेता है, क्या लेता है भाई? ये लेता है कैल्शियम फास्फेट लेता है, ठीक है, क्या लेता है? कैल्शियम फास्फेट लेता है, इसको यहाँ पे ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि जोड़ उतरने पर कौन सा लक्षण दिखाई देने लगता है? भयंकर पीड़ा होता है, सही बात है। अंग कार्य करना बंद कर देता है, ये भी सही बात है। और वहाँ पे सूजन आ जाती है, ये भी सही बात है। जोड़ उतरने का मतलब ये होता है कि हड्डियाँ क्रैक हो जाना, मोच आ जाना या नसें इधर से उधर हो जाना, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर चौथा सत्य हो जाएगा, सभी के सभी ऑप्शन सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि कूल्हे की अस्थि भंग किस अवस्था में होती है? ठीक है, ये होती है वृद्धावस्था में। किस अवस्था में होती है? वृद्धावस्था में, इसको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर के अंदर प्रति मिनट वायु द्वारा ऑक्सीजन का आ, कितना आता है, इसके बारे में बताना है। तो ये मेरे को कमेंट बॉक्स में छाप करके बताओ, कई बार बता रखा हूँ, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि निःश्वसन की वायु में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? तो ये होती है साढ़े सोलह परसेंट, इसको हमेशा आप सभी को याद रखना है, ठीक है। अब चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे very very most important question की तरफ। ये पूछा गया है, सभी प्रश्नों को करना अनिवार्य है, सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन आप सभी को बोर्ड के पेपर में भी पूछा जाएगा। मैं आप सभी को थोड़ा सा फास्ट करवा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है और आपको मैं ऑलरेडी ये क्वेश्चन बता रखा हूँ, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि आप लोग रिवीजन करके जाओ, क्योंकि रिवीजन करके जाओगे तो आपको कोई भी संदेह करने की वहाँ पर आवश्यकता नहीं होगी और भटभटाओगे नहीं, तुरंत ऑप्शन आएगा, क्लिक कर लोगे, इसलिए बता रहा हूँ। समझ में आ गया? चलो आगे बात बात करते हैं, निम्न में से कौन सा आदर्श बजट माना जाता है? तो ये हम मानते हैं बचत के जो भी बजट बनाते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, आइडियल बजट के नाम से जानते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। अगला हमारा क्वेश्चन है कि आवास सुविधा से प्राप्त आय कहलाती है। आवास सुविधा से जो भी हमारा इनकम प्राप्त होगा उसको हम अप्रत्यक्ष आय के अंतर्गत रखेंगे। ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि लंबाई नापने की प्रमुख इकाई कौन सी होती है? ये होती है हमारा मीटर। क्या होता है? हमारा मीटर होता है। इसको यहाँ पे ध्यान से समझना है। अगला क्वेश्चन है कि शौचालय की सफाई करने के बाद क्या डालना चाहिए? तो हमें फिनाइल का लिक्विड डाल देना चाहिए ताकि आराम से वो साफ हो जाए, क्लीन हो जाए, ठीक है, समझ में आ गया। अगला हमारा क्वेश्चन है अनुरूपता उत्पन्न की जा सकती है, कई बार बता चुका हूँ, जीनों के द्वारा किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर चौथा राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि शरीर में जल की लगभग प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो जल हमारा सत्तर परसेंट होता है। और मेरे को एक बताओ कि जब जल होता है सत्तर परसेंट तो ब्लड जल में कितना परसेंट खुला होता है? ये मेरे को कमेंट बॉक्स में अभी कभी छाप करके बताओ। अगर आप रियलिटी में पढ़ते होगे तो तुरंत बता दोगे, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन है, इसको तो अभी मैंने बताया कि मोती झरा का संप्राप्ति काल कितना होता है, ये होता है सात से लेकर के इक्कीस दिन तक, ये बीच में चलता रहता है। हालांकि मैंने कई बार बता चुका हूँ ये दस से लेकर के बीस दिन तक दे रहा है, लेकिन सात से इक्कीस दिन यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है, तो इसको टिक कर लो, सही कर लो, समझ में आ गया। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि शुद्ध जल में नाइट्रोजन की परसेंटेज कितनी होती है? तो ये होता है हमारा सेवेंटी एट परसेंट, इसको हमें ध्यान रखना है। सॉरी, यहाँ पे शुद्ध वायु है ना, एयर है, हवा में हमारा नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? अठहत्तर परसेंट होती है, इसको ध्यान में रखना है। Very very most important question होने वाला है, समझ में आ गया। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन है, दिया है कि अम्लीय वर्षा किन गैसों के कारण होती है? ये दोनों की वजह से होती है, सल्फर डाइऑक्साइड एसओ टू और एन टू ओ की वजह से होती है, नाइट्रोजन ऑक्साइड की वजह से होती है। समझ में आ गया। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला हमारा क्वेश्चन है कि वस्त्रों की फिटिंग कैसे आती है, किस विधि के माध्यम से होता है? तो ये होता है चेस्ट विधि के माध्यम से, ठीक है, सॉरी यहाँ पे डायरेक्ट नाप के माध्यम से, ठीक है, इसको यहाँ पे समझना है, ठीक है। हम वस्त्रों की फिटिंग कैसे करेंगे तो डायरेक्ट विधि के माप से कर सकते हैं या चेस्ट विधि के माप से कर सकते हैं, ठीक है। एक बार इसको देख लेना, समझ लेना, ठीक है, एक बार गूगल इसको कर लेना। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि फ्रिज का प्रयोग करते हैं, किसके माध्यम से करते हैं? तो फ्रिज का उपयोग काहे लिए करते हैं? तो खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए, सुरक्षा के लिए हम क्या करते हैं, फ्रिज का इस्तेमाल करते हैं। समझ में आ गया। अगला हमारा क्वेश्चन है कि पानी में घुलनशील लवण कौन सा होता है? तो पानी में हमारा घुलनशील लवण होता है सोडियम और पोटेशियम दोनों हो जाएगा। ऑप्शन नंबर का बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? अब तो यहाँ पे जब जल में पूछेगा तो क्या हो जाएगा, विटामिन सी हो जाएगा, और वसा में क्या होगा, विटामिन के हो जाएगा। इसको ध्यान में रखना है, समझ में आ गया। अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि सामान्य रोगी को शरीर भार के अनुसार प्रति किलोग्राम ऊर्जा की कितनी आवश्यकता होती है? तो ये होती है कम से कम एक हज़ार कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि शरीर के बाह्य सतह पर पाए जाने वाले कंकाल को क्या कहते हैं? तो बाह्य सतह पे बाह्य कंकाल हो जाएगा, ठीक है।
इसको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है कि अग्रबाहु की अस्थिभंग के उपचार में बाहों के किस कोण पे रखते हैं, ठीक है, उसको हम क्या करते हैं भाई, 180 डिग्री के एंगल पर हमें रखते हैं। क्यों? क्योंकि देखो जब ये अगर फ्रैक्चर होगा तो हम क्या करेंगे, 180 डिग्री पे एंगल पे तो रखते हैं, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि रुधिर की शुद्धि किस अंग में होती है, तो ये होती है फुफ्फुस में होती है। कहाँ पे होती है? फुफ्फुस मतलब फेफड़े में होती है, इसको ध्यान में रखना है, ठीक है, इसको एक बार देख लेना है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि फुफ्फुस ही होगा, ठीक है, लेकिन इसको एक बार देखना है कि हार्ट में होगा कि फुफ्फुस में होगा। पाचन अंग में तो होगा नहीं, त्वचा में तो होगा नहीं, ठीक है। तो रक्त की शुद्धि कहाँ पे होती है? प्यूरिफिकेशन फुफ्फुस में, फेफड़े में होती है, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन है कि श्वास गति व नाड़ी की गति की स्पीड में मैंने क्या बताना है, संबंध बताना है, रिलेशन बताना है। तो श्वास गति कितनी होती है, मैंने सांस कितना बार लेते हो आप लोग, ठीक है, आप लोग एक मिनट में कम से कम 18 बार सांस लेते हो, और आपकी जो नाड़ी की स्पीड होती है वो कितनी होती है, 72 बार। तो 18 से कितना होता है, 72, यानी कि एक संबंध चार के रेशियो में आपका यहाँ पे एक रेशियो आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला हमारा क्वेश्चन है कि 8 से 14 वर्ष की आयु में नाड़ी की स्पीड कितनी होती है, तो ये होती है कितना से कितना तक, क्या पूछा जा रहा है, 8 से 14 वर्ष की उम्र में, तो ये होती है हमारा सत्तर से, सॉरी यहाँ पे अस्सी से लेकर के नब्बे बार के बीच में होती है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। ऐसे तो नॉर्मली बहत्तर बार होता है, लेकिन आठ से चौदह वर्ष की उम्र में थोड़ी सी मतलब कि ये नॉर्मल हो जाती है, सत्तर से अस्सी के बीच में हो जाएगी, ठीक है। इसी को ठीक करना घ को, ठीक है, यही वाला सही होगा, ठीक है। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि पारा पानी से कितना गुना अधिक होता है, माने कितना गुना भारी होता है, इसके बारे में बताना है। तो ये होता है तेरह सही एक बटा दो गुना होता है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। ऑप्शन नंबर घ बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है, very very most important question है। जितना क्वेश्चन बता रहा हूँ सारे क्वेश्चन को अभी कभी तैयार कर लो, क्योंकि यही सब सारे बोर्ड के पेपर में पक्का पूछे जाएंगे, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन क्या दिया गया है कि बजट का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, ठीक है, आय का अनुमान करना सही बात है, व्यय का भी अनुमान करना और आय व्यय पे अनुमान करना, ठीक है, ये सभी। तो हम बजट क्यों बनाते हैं, हम आय और व्यय पे अनुमान कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है कि डाकघर सावधि खाते में धनराशि कितनी जमा हो सकती है, ठीक है, ये होती है पाँच सौ के गुणांक में, ठीक है। पाँच सौ सबसे पहले हम क्या करते हैं, खाता खोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि डाकघर सावधि खाते में धनराशि जमा की जा सकती है गुणांक में, या ये पाँच सौ नहीं होगा, पाँच सौ पर हम खाता खोलते हैं बचत खाता, ये पचास होगा, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है कि पचास के गुणांक में हम धनराशि जमा कर सकते हैं, कहाँ पे, डाकघर सावधि खाता के अंतर्गत। समझ में आ गया। चलो अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि मीट्रिक प्रणाली में तौल की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, ये होती है मिलीग्राम, ठीक है। सबसे छोटी इकाई क्या होती है, मिलीग्राम होती है। और सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, मेरे कमेंट बॉक्स में छाप करके बता देना, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन दे रहा है कि शीशे की खिड़कियों को साफ करना चाहिए, किसके माध्यम से साफ करते हैं, हम साफ करते हैं सिरका के माध्यम से। ऑप्शन नंबर का बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि फूलों की टहनी को हमेशा काटना चाहिए, किसके माध्यम से, तो तिरछा काटना चाहिए। क्यों, क्योंकि अगर फूलों की टहनी को अगर माने सीधा काट दोगे तो फूल फूल क्या हो जाएगा, सूखा हो जाएगा, सूख जाएगा, ठीक है। इसलिए हम क्या करते हैं, तिरछा काटते हैं।
समझ में आ गया। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि अशुद्ध जल से होने वाला कौन सा रोग होता है, इसके बारे में लिखिए, ठीक है। तो अशुद्ध जल से हमारा पीलिया होता है, पेचिश होता है, हैजा होता है, सभी होता है, यानी कि सभी के सभी यहाँ पे ऑप्शन सत्य हो जाएंगे। अब अगला क्वेश्चन दिया गया है कि पोलियो ड्रॉप बच्चों को किस किस उम्र में दी जाती है? तो ये दिया जाता है 3 महीने में भी दिया जाता है, 5 से 7 महीने पर भी दिया जाता है और सोलह से, सॉरी अठारह से 24 महीने पर भी दिया जाता है, यानी कि सभी के सभी ऑप्शन यहाँ पे सत्य हो जाएंगे। इसको यहाँ पे ध्यान में रखना है। समझ में आ गया। चलिए अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि भाई निम्न में से कौन सी गैस जलने में सहायता प्रोवाइड करती है? तो देखो क्या बोल रहा है, कौन सी गैस जलने में सहायता प्रदान करती है? तो सहायता प्रदान करने वाली जो गैस होगी ऑक्सीजन होगी। देखो ऑक्सीजन एक ऐसी मात्र गैस है जो जलने में सहायता करती है, लेकिन ये खुद जलती नहीं है, ये जलने में सहायता प्रोवाइड करती है, ठीक है। इस बात को ध्यान, हमेशा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बाजार में रेडीमेड कपड़े तैयार किए जाते हैं किस माध्यम से? तो किए जाते हैं चेस्ट विधि के माध्यम से तैयार किए जाते हैं। समझ में आ गया, चेस्ट माप लिए जाएंगे, उसी के हिसाब से डिजाइन वगैरह बना दिए जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि ऊनी कपड़ों को कीमती रेशमी कपड़ों को रखना चाहिए, कहाँ रखना चाहिए? तो बिल्कुल अलग अलग रखते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर का यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन दिया गया कि रसोई घर में एग्जॉस्ट की आवश्यकता क्यों होती है? क्योंकि हम हवा को बाहर फेंकने के लिए, प्रकाश आने के लिए, ठीक है, और ठंडक के लिए, या गंध व धुंध को बाहर निकालने के लिए। तो ये हो जाएगा गंध व धुंध को बाहर निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एग्जॉस्ट फैन वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। खिड़की में हम क्या कर देते हैं, फैन लगा देते हैं, उसी, उसी को एग्जॉस्ट बोलते हैं। यानी कि हमारे घर में जो भी गंदी है या गंदा है या गंध है या जो भी धुआं वगैरह है, ठीक है, आराम से आसानी से बाहर निकल सके। समझ में आ गया। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि तलने की विधि कौन सी है? तो गहरी भी, उथली भी, शुष्क भी, या तीनों। तो तलने की विधि सभी तीनों सही है, गहरी, उथली और शुष्क, सभी के सभी ऑप्शन यहाँ पे सत्य हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया कि अतिसार रोग में रोगी के शरीर में कमी किसकी होती है भाई? अतिसार रोग में जल की कमी हो जाती है। ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया। चलो अगला क्वेश्चन दिया गया कि अंश मेखला की ग्लाइड ग्लडी ग्लिनाइड, ठीक है, गुहा में कौन सी हड्डी पाई जाती है, इसके बारे में लिखना है। कई बार बता रखा हूँ कि इस क्वेश्चन को, एक क्वेश्चन इसको भी तैयार करके आना और मेरे को कमेंट बॉक्स में छाप करके बता दो, अभी कभी छापा बता दो, कई बार बता रखा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अस्थिभंग में अत्यधिक रक्तस्राव को रोकने के लिए किस विधि का उपयोग करते हैं? ये करते हैं हम टूर्निकेट का। ऑप्शन नंबर का बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि हृदय में, हृदय से अशुद्ध रक्त फेफड़े में कौन सी रक्त नलिका ले जाती है? कौन सी ले जाती है भाई? ये ले जाती है फुफ्फुस धमनी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया कि जुकाम के रोगी को बफारा क्यों लेनी चाहिए? क्यों लेनी चाहिए भाई? क्योंकि वो नाक व गला साफ करने के लिए, ठीक है। क्यों लेना चाहिए? नाक व गला साफ करने के लिए बफारा लेना चाहिए। ऑप्शन नंबर पहला ही सत्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आठ से चौदह वर्ष की उम्र में नाड़ी की स्पीड कितनी होती है? कई बार बताया हूँ, अस्सी से लेकर के, सॉरी यहाँ पे सत्तर से लेकर के अस्सी के बीच में होती है, ठीक है। चलो अब अगला क्वेश्चन दिया गया है कि एक डिग्री फारेनहाइट ताप बढ़ने पर नाड़ी की स्पीड कितनी बढ़ जाती है? ये बढ़ जाती है दस गुना ज़्यादा बढ़ जाती है, दस बार ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। इसको यहाँ पे ध्यान से समझना है। अगला क्वेश्चन है कि थर्मामीटर से शरीर का तापमान देखने के लिए निर्धारित समय कितना होता है? ये होता है डेढ़ से लेकर के दो मिनट के बीच में होता है। इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है, very very most important question होने वाला है, ठीक है। अब चलो आगे देख लेते हैं, एक और सेट को देखेंगे, आपके दो सौ क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे। समझ में आ गया? चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है कि श्वसन तंत्र का मुख्य अंग कौन सा होता है? ये होता है हमारा फेफड़ा। ऑप्शन नंबर पहला ये ऑप्शन सत्य हो जाएगा, फेफड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है कि शरीर का तापमान नापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? थर्मामीटर का उपयोग करते हैं, सही बात है, बिल्कुल ही राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि गर्म से किन अवस्थाओं पे किन अवस्थाओं में दी जाती है? तो गर्म से क्यों देते हैं? ये हम देते हैं तीव्र दर्द में, तीव्र ज्वर में देते हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है। कब देते हैं गर्म से? कब देते हैं? तीव्र जब ज्वर रहेगा या तीव्र जब दर्द रहेगा तब क्या करेंगे हम? गर्म सेक दे देंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला या ऑप्शन सत्य हो जाएगा, ठीक है। इसको ध्यान से समझना है। अब अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, बोल रहा है कि तीव्र ज्वर की अवस्था में रोगी को लाभप्रद है क्या? ठीक है, हम क्या करते हैं भाई? ठंडी सेक देते हैं। जब ज्वर रहेगा, बुखार रहेगा तो ठंडी सेक देंगे, और दर्द रहेगा तो गर्म सेक देंगे। इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है कि घायल व्यक्ति के स्थानांतरण की सर्वोत्तम विधि कौन सी होती है? ये होती है स्ट्रेचर विधि। कौन सी होती है? स्ट्रेचर विधि। इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर घ बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन दिया है कि दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को स्थानांतरण का उद्देश्य क्या होता है? धूप से बचाना सही बात है, सुरक्षा प्रोवाइड करना सही बात है, और दुर्घटना स्तर से बचाना ये भी सही बात है, ठीक है। तो सभी सही यहाँ पे आप आंसर हो जाएंगे। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है प्यारे साथियों कि शेकर्स, क्या दिया गया है कि शेकर्स विधि के द्वारा कृत्रिम श्वसन कराते समय रोगी को लिटाना चाहिए। कैसे लिटा लिटाते हैं? सेफर्स विधि के दौरान क्या करते हैं भाई, हम पेट के बल लेटा देते हैं, ठीक है। किसके बल? पेट के बल। इस बात को ध्यान में रखना है। लेकिन और एक बात और कि सिल्वेटर, सिल्वेस्टर यह है, सिल्वेस्टर विधि के दौरान क्या करते हैं, रोगी को कैसे लिटाया जाता है, इसको हम पीठ के बल लिटा देते हैं, ठीक है। इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है, कृत्रिम श्वसन से सांस कब दिलाई जाती है? कब दिलाई जाती है? जब इंसान जल में डूबता है तब, फांसी लगाता है तब, और घुटने के दम मतलब दम घुट घुट कर जीता है तब, यानी कि तीनों अवस्थाओं में ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। समझ में आ गया? चलो अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि सिल्वेस्टर विधि का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो हम कर सकते हैं मूर्छित होने पर, डूबने पर और अस्थिभंग में, ठीक है। यानी कि इनमें से कोई नहीं ऑप्शन हमारा सत्य हो जाएगा। इस बात को हमेशा ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि वायु कोशों का समूह का नाम क्या होता है? ये होता है फेफड़ा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन कि श्वसन क्रिया का प्रमुख अंग कौन सा होता है? श्वसन क्रिया क्या बोल रहा जा रहा है? श्वसन क्रिया का फेमस अंग होता है हमारा फेफड़ा होता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि रक्त का शुद्धिकरण किस गैस के माध्यम से होता है? तो ये होता है हमारा ऑक्सीजन गैस के माध्यम से। ऑक्सीजन जाती है तभी हमारा क्या होता है, ब्लड सर्कुलेट होता है और उसी के माध्यम से ब्लड प्यूरिफाई भी होता रहता है, ठीक है। अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि मोच आने का लक्षण क्या होता है? पीड़ा होना सही बात है, सूजन आना सही बात है, मांसपेशियों में खिंचाव आना सही बात है, यानी कि सभी के सभी यहाँ पे ऑप्शन सत्य हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया है कि मोच आने पर प्रयोग करते हैं, आयोडेक्स का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है। अब अस्थियों के टूटने, टूट जाने को क्या कहते हैं? जब अस्थि जब टूट जाती है, बिखर जाती है या मतलब कि मोच आ जाता है, ठीक है। अस्थि मतलब होता है हड्डी, जब हड्डियाँ क्रैक हो जाती है तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, अस्थि भंग बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आठ अस्थियाँ या आठ हड्डियाँ पाई जाती है किसमें? ये पाई जाती है कपाल में, खोपड़ी में के अंदर पाई जाती है। अब अचल संधि कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है खोपड़ी में, वहीं पे पाई जाती है जो मैंने बोल रहा था कपाल में, ठीक है। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन दिया गया कि मानव शरीर में कितने प्रकार के जोड़े पाए जाते हैं? तो मानव शरीर में कितने प्रकार के ज्वाइंट होते हैं इसके बारे में आप सभी को बताना है, ठीक है। तो इसको मेरे को कमेंट बॉक्स में अभी कभी छाप करके बताओ कि दो की तीन की चार की पाँच, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि हड्डियाँ किस तत्व से मजबूत होती है? प्रोटीन, कैल्शियम, सोडियम या वसा। तो हड्डियाँ जो होती है, ये हड्डियाँ हो या दांत हो, ये दोनों कैल्शियम के बने होते हैं और इसी के माध्यम से मजबूत भी रहते हैं। तो प्यारे साथियों आज के लिए बस इतना ही। हमने इस वीडियो के माध्यम से पूरे पूरे 200 क्वेश्चन को कवर कर लिया। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हुई, हेल्पफुल लगी हुई, तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।